आज जो मैं आपके साथ ये मिठाई शेयर करूँगी, इसे हम एक गिलास दूध से बनाएँगे। एक किलो से भी ज़्यादा मिठाई बनेगा बिना चीनी, बिना घी का। इतना टेस्टी मिठाई बनेगा कि सच में आप अगर घर पे एक बार बना लिया ना तो ये वाला दीपावली पे आप इसी मिठाई को बना करके एंजॉय करोगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे लेंगे एक गिलास दूध। अगर इस दूध को नापा जाए तो ये ढाई सौ ग्राम दूध होगा। और मैं यहाँ पे कढ़ाई में डाल दी हूँ और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो थोड़ा सा दूध है, जल्दी ही उबल जाएगा। तेज़ आंच पे उबालना है और मिक्स भी कर लेंगे ताकि दूध जो है तले में चिपके नहीं। अगर आपके पास उबला हुआ दूध है ना तो फिर दूध को उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे दूध में उबाल आ गया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और दूध को दो से तीन मिनट तक मिक्स करेंगे तो फिर ये दूध जल्दी से ठंडा हो जाएगा। तो बस दूध को हमें ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है और ज़्यादा गर्म भी नहीं रखना है। इतना गर्म रखेंगे कि ये दूध गुनगुना से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म होना चाहिए। तो अभी देखिए ये कढ़ाई छू के दिखा रही हूँ कि सच में ये दूध ठंडा हो गया है। अब ज़्यादा ठंडा भी मत कर लेना। अगर आपके पास उबले हुए दूध है तो उस दूध को थोड़ा सा गर्म करके यूज करना। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा कप गुड़। तो ये वही गुड़ है जिससे वो ढेला वाला जो हम खाते हैं ना ठंडियों में, तो उसे ज़्यादा दिन तक रख दो ना तो वो पिघल जाता है और इसी तरीके से काले पड़ जाते हैं, पर ख़राब नहीं होते हैं कभी गुड़। जितना गुड़ पुराना हो उतना सेहत के लिए अच्छे होते हैं। तो बस अब हम क्या करेंगे, दूध और गुड़ को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। गैस को इस टाइम पे नहीं जलाना है, नहीं तो दूध फट जाएगा। तो बस इसे बस घुलाना है, ये जो गांठें हैं ना ये मिक्स हो जाए, बस इतना देर तक हम इस मिठाई को बनाने के लिए इंतज़ार करना होता है। और ये मिठाई इतना जल्दी बन जाता है ना, सच में हमें तो बहुत आसान लगता है ये वाला मिठाई बनाना। तो बस दूध में गुड़ तो घुल गया है, अब गुड़ और दूध दोनों को ना छान लेंगे क्योंकि गुड़ में बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटी होता है, तो बस इसीलिए हम इसे छान लेते हैं। और ये देखिए सारे के सारे हम दूध इसमें डाल करके छान लेंगे। ये जो बचा हुआ है ना, इस तरीके से स्पैचुला से करेंगे ना तो ये भी छन जाएगा। और इसे साइड में रखते हैं। ये दूध तैयार है, इसे अभी हम साइड में रख देंगे, बाद में यूज करने वाले हैं इस दूध का।
अब जो हम जिसमें बर्फ़ी जमाएँगे तो मैं यहाँ पे स्क्वायर साइज़ का ले रही हूँ, ये केक टिन है। आप चाहे तो कोई भी कटोरी ले सकते हो। तो उसमें डाल देंगे ये बटर पेपर। अगर बटर पेपर नहीं है तो फिर कोई भी बर्तन में आप थोड़ा सा तेल या घी लगा लेना मतलब कि रिफाइंड ऑयल लगा लेना, सरसों का तेल मत लगा देना, फिर मिठाई का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे लेंगे हम मिक्सी के जार और इसमें डाल देंगे एक कप कोकोनट पाउडर। तो इसके बाद हम डालेंगे इसमें आधा कप ये है खरबूजे का बीज। आप इसके जगह पे आधा कप काजू भी ले सकते हैं। तो बस ये दोनों को डाल करके पीस लेना है। तो कोकोनट का पाउडर भी पीस जाएगा और ये जो खरबूजा का बीज है ये भी अच्छे से बारीक पीस जाएगा। तो ये मैं यहाँ पे छोटा वाला मिक्सी के जार यूज कर रही हूँ। तो इसके लिए हमें दो या तीन बार में ऐसे करके पीसना पड़ेगा, क्योंकि खरबूजे का बीज डाला है तो उसे पीसना ज़रूरी है। तो बस ये देखिए हमने पीस लिया, इसे दूसरे बर्तन में निकाल देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कप मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर मैं नेस्ले का यूज करती हूँ, उसे ना मिठाई अच्छी बनती है। तो बस मिल्क पाउडर को ज़्यादा देर तक नहीं पीसना है, दो से तीन बार मिक्सी घूम जाए ताकि ये सारे मिश्रण जो है ना अच्छे से मिक्स हो जाए। इतना देर ही मिक्सी को घुमाना है, ज़्यादा घुमा दोगे ना तो फिर मिल्क पाउडर में गांठें बन जाएँगे। तो बस वही छोटा वाला मिक्सी है तो थोड़ा सा मुझे झंझट बढ़ गया था, दो से तीन बार करना पड़ा। अब हम लेंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे ये सारे मिक्सचर जो हमने कोकोनट पाउडर और खरबूजे का बीज, मिल्क पाउडर जो भी था ना वो डाल करके धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक इस मिश्रण को भूनना है, क्योंकि खरबूजे का बीज कच्चा डाला है तो उसका कच्चापन का टेस्ट निकालने के लिए दो से तीन मिनट ही भूनना है और धीमी आंच पे भूनना है। तेज़ आंच कर दोगे ना तो मिल्क पाउडर जलने लग जाएगा, या फिर अगर थोड़ा सा भी जल गया ना तो मिठाई का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करके भी गरम कढ़ाई पे भी दो से तीन मिनट तक मिक्स करेंगे ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। इसमें डालेंगे टेस्ट के लिए इलायची का पाउडर, मैंने पीस के रखा है चीनी के साथ, तो बस वो डाल दिया, मिक्स करेंगे और ये देखिए अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है।
अब हम इसमें डालेंगे ये जो गुड़ और दूध को मिक्स करके रखा था ना, वो धीरे धीरे करके डालेंगे थोड़ा थोड़ा डालेंगे और मिक्स करेंगे। इकट्ठे नहीं डाल देना, नहीं तो फिर इसमें ना गांठें बन जाएगा। और गैस को हमने बंद रखा है, अभी गैस को बिल्कुल भी नहीं जलाना है। तो ये देखिए सारे के सारे हमने मिश्रण डाल दिया। और इसी नाप से बना बनाना तो बिल्कुल परफेक्ट मिठाई बनेगा कम टाइम में। ये वाला मिठाई ना 10 से 15 मिनट में बनके तैयार हो जाते हैं। अब हम गैस को जला लेंगे। और मैं यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ, आप मत डालना, ये ना पीला हो गया था, नहीं डालती तो वो ज़्यादा अच्छा था। मैं सोची ना कि इसका कलर थोड़ा अच्छा आ जाए, तो बस फूड कलर डाल दिया, मिक्स करेंगे और मध्यम आंच पर इसे लगातार मिक्स करते हुए थिक होने तक पकाना है। तो देखिए ये वाला मिठाई में ना ना तो आपको चाशनी बनाने की झंझट है, ना घंटों पकाने की ज़रूरत है। इसमें बस हर चीज़ नाप करके डालिए, मिठाई 10 से 15 मिनट में बन करके तैयार हो जाता है और खाने में इतना टेस्टी लगता है सच में। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और नीचे कमेंट करके बताना कि आपकी मिठाई बनी कैसी थी। तो ये देखिए ये थिक हो गया है, तो बस इतना ही पकाना है हमें इसी तरीके से। ये देखिए इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तो बस कढ़ाई में थोड़ी देर ठंडा कर लेते हैं ताकि जब हम बर्फ़ी जमाएंगे ना तो वो जल्दी से जम भी जाए। और इस जगह पे आप कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं कि कितना थिक है ये। तो बस अब हम क्या करेंगे, सारे के सारे ये मिश्रण डालेंगे केक टिन में और अच्छे तरीके से इसे स्मूथ कर लेंगे। और ये मिठाई को अगर आप वज़न करोगे तो ये एक किलो मिठाई होगा। तो बस इसे स्पैचुला के सहायता से अच्छे से बराबर कर लेते हैं। इसके ऊपर आप चाहे तो सिल्वर चांदी का वरक या फिर ड्राई फ्रूट कटे हुए डाल सकते हो। तो मैंने एक से डेढ़ घंटा स्लैब पे ऐसे छोड़ दिया था, आप चाहे तो फ्रिज में भी रख सकते हो। तो ये बर्फ़ी अच्छे से जम गया है। अब हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं अपने बेटे से करवाने लग गई थी तो ये अच्छे से यहाँ पे नहीं हो पाया था, वरना मैं अगर वीडियो को अच्छे से करती हूँ ना तो और अच्छे से आपको दिखा पाती। तो ये भगवान जी के भोग लगाने के लिए बना रही थी ना, तो कुछ वजह से हम इस प्रसाद को नहीं छू पाए। तो फिर अपने बेटे से मैंने ये वाला काम करवाया था। और ये देखिए हमारा बर्फ़ी जो कितना थिक है, सच में बहुत टेस्टी बनी थी और बिना तेल घी का भी इतना टेस्टी दिख रही है। देखिए लग रहा है ना कि हमने कितना सारा इसमें घी, घी और तेल डाल दिया है। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.